बिहार के लोग देश के किसी भी कोने में हो, मगर वो छठ का पर्व उसे उल्लास के साथ मनाते हैं। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भी हर साल लाखों की संख्या में श्रद्धालु छठ मनाते हैं। इस बार भी यमुना किनारे छठ मनाने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ेगी, जिसके लिए केजरीवाल सरकार ने खासे प्रबंध किए हैं। शायद ऐसा करके सी एम अरविंद केजरीवाल बिहारी जनता के दिल में जगह मजबूत करना चाहते हैं, जिससे उन्हें बिहार में भी अपनी पार्टी की जड़ जमाने का मौका मिल सके।
छठ बिहार में लोक आस्था के महापर्व के रूप में जाना जाता है। बिहार में छठ को मनाने की तैयारी शुरू हो चुकी है। भले ही छठ का महापर्व अगले महीने हो, लेकिन राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भी इसे लेकर तैयारियां जोरों पर हैं। यहां रहने वाले बिहारी छठ मनाने की तैयारी में अभी से जुट गए हैं। दिल्ली सरकार भी इस बार श्रद्धालुओं के लिए खास व्यवस्था करने जा रही है। दरअसल कोरोना काल में दो सालों तक दिल्ली में भी छठ का पर्व नहीं मनाया गया, लेकिन इस बार का पूरा इंतजाम दिल्ली सरकार करेगी। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने कहा कि दो हज़ार चौदह से हमारी सरकार ने भव्य रूप से छठ पूजा मनानी शुरू की है और ये आगे भी जारी रहेगा। यही नहीं, सी एम अरविंद केजरीवाल ने छठ के लिए एक विशेष बजट का प्रावधान करने का भी ऐलान किया है। उन्होंने जानकारी दी कि सन दो हज़ार चौदह में दिल्ली में उनसठ स्थानों पर छठ पूजा होती थी, तब सरकार ढाई करोड़ रुपए खर्च करती थी, लेकिन इस बार सरकार की ओर से ग्यारह सौ स्थानों पर छठ पूजा की व्यवस्था की जाएगी, जिसका सारा वहन दिल्ली सरकार उठाएगी। इस महापर्व के लिए केजरीवाल सरकार की ओर से पच्चीस करोड़ रुपए के फंड की व्यवस्था की गई है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इस बार अच्छे से परिवार के साथ छठ पूजा करनी है। तमाम सुरक्षा का जिम्मा दिल्ली पुलिस का होगा। छठ घाटों पर जगह जगह सी सी टी वी कैमरे लगाए जा रहे हैं। टेंट, साउंड सिस्टम और एल ई डी की व्यवस्था हो रही है। दिल्ली में जगह जगह पर सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजित होंगे। चौबीस घंटे बिजली की व्यवस्था है। पावर बैकअप और पीने के पानी का प्रबंध भी किया जाएगा। सी एम ने स्वच्छता को लेकर कहा कि साफ सफाई और शौचालयों का प्रबंध किया जाएगा। हर जगह एम्बुलेंस का इंतजाम होगा। कोई घटना हो गई तो तुरंत पीड़ितों को अस्पताल पहुंचा सकेंगे। केजरीवाल ने छठी मैया से प्रार्थना करते हुए देश में अमन, चैन और खुशहाली की मन्नत मांगी। बहरहाल केजरीवाल सरकार अभी तक सिर्फ दिल्ली और पंजाब में अपनी सरकार बना पाने में सफल रही है, लेकिन इस साल हुए यू पी विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी का प्रदर्शन उसकी उम्मीद के मुताबिक नहीं था। लेकिन अब बिहार में आम आदमी पार्टी की नजर है और इसी वजह से बिहार के इस महापर्व को बड़े ही धूमधाम से मनाने की तैयारी केजरीवाल सरकार कर रही है।
वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना न भूलें।